चलिए अब हम यह टॉर्च लेते हैं और उसका मुँह इस डब्बे की दीवार की तरफ़ करते हैं। आपको कौन सा आकार दिखाई दे रहा है? यह एक गोला है। यदि हम टॉर्च को डिब्बे से दूर ले जाएँ तो क्या इस गोले के आकार में कोई परिवर्तन आएगा? हाँ, ज़रूर आएगा। ये आकार बदलेगा। यदि हम डिब्बे के पास जाते हैं तब आकार छोटा हो जाता है। यदि हम डिब्बे से दूर जाते हैं तो आकार बड़ा हो जाता है। आपके अनुसार इसका कारण क्या हो सकता है? आप अवश्य यह सोच रहे होंगे कि यह आकार गोल ही क्यों है? इसका कारण है कि टॉर्च का मुँह गोलाकार है। यदि हम इस टॉर्च के ऊपर ये रखें तो क्या होगा? ये आयताकार है। आप यही कृति भिन्न भिन्न आकृतियों और आकारों के साथ कर सकते हैं, जैसे त्रिकोण, सितारा आदि। यदि आयताकार टॉर्च को हम डिब्बे से दूर ले गए तब क्या होगा? क्या फिर वो आयताकार ही रहेगा? हम जानते हैं कि सूर्य प्रकाश रात को दिन में बदलता है। जब हम किसी उजले दिन बाहर मैदान पर खड़े होते हैं तब हम अपनी परछाई या छाया देख सकते हैं। यदि हम इस इरेजर को सूर्य प्रकाश में रखेंगे तो हम इसकी छाया देख सकेंगे। जैसे सूर्य आकाश में घूमता है, वैसे छाया भी घूमती है। आप यही प्रयोग भिन्न भिन्न वस्तुओं के साथ करके देख सकते हैं। सूर्य की गति के कारण छाया की आकृति और उसका आकार भी बदल जाता है। हम कह सकते हैं कि जब कोई वस्तु सूर्य प्रकाश को रोकती है, तब उस वस्तु के पीछे अंधेरा होता है। इसी अंधेरे को हम परछाई या छाया कहते हैं। आम तौर से छाया पर हमारा ध्यान नहीं जाता है, पर वह रहती अवश्य है। वास्तव में रात के समय हम पृथ्वी की छाया में होते हैं। कभी-कभी यह हमारे लिए उपयोगी भी सिद्ध होती है। गर्मी के दिनों में चिलचिलाती धूप से बचने के लिए हम छाते का इस्तेमाल करते हैं या फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े हो जाते हैं। सूर्य घटिका या धूप की घड़ी जो हमें दिन में समय बताती है, वह भी छाया पर निर्भर है। हम अपनी उंगलियों से प्राणियों का आकार बनाते हैं। ये छाया का खेल है जिसे हम छाया कठपुतली कहते हैं। ये कला छाया पर ही निर्भर करती है। यह एक प्राचीन कथाकथन और मनोरंजन की कला है जिसमें विशेष पद्धति से तैयार किए गए समतल आकृतियों के कटआउट का उपयोग किया जाता था। आरंभिक काल में पृथ्वी के आकार को नापने के लिए दोपहर के समय विविध स्थानों में पड़ने वाली छाया की लंबाई को नापा जाता था।
एक्सरे अर्थात क्ष किरणों द्वारा निर्माण की गई छवियों जैसे दांतों की, हड्डियों की या फिर हमारे थैले में जो भी चीजें हैं उनकी ये सारी छवियाँ एक विशेष प्रकार के प्रकाश द्वारा निर्माण की जाती है। अधिकतर वस्तुओं के आर पार जाती है, परंतु अधिक घनता वाली वस्तुओं से जैसे हड्डियाँ, दांत या फिर किसी धातु की वस्तु के कारण इस प्रकार के प्रकाश का प्रकीर्णन अधिक मात्रा में होता है। क्या आप ऐसे किसी परिदृश्यों की कल्पना कर सकते हैं जहाँ पर छाया का होना अपेक्षित नहीं है और उसे वहाँ से निकाल देना चाहिए? सूर्य प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत है। क्या प्रकाश के कृत्रिम स्रोतों से भी छाया तैयार हो सकती है, जैसे टॉर्च के द्वारा? चलिए अब एक इरेजर लेते हैं और उसे टॉर्च और डिब्बे के बीच में रखते हैं। क्या आप बता सकते हैं इससे क्या होगा? हम डिब्बे पर इरेजर की छाया देख सकते हैं। छाया का आकार इरेजर की अपेक्षा छोटा है। यदि हम इरेजर को टॉर्च से दूर ले गए तो क्या होगा? इरेजर की छाया का आकार बदल जाएगा। जब हम टॉर्च को इरेजर के पास लेकर जाते हैं तब इरेजर की छाया का आकार बड़ा हो जाता है और अब हम टॉर्च को इरेजर से दूर लेकर जाते हैं तब आकार छोटा हो जाता है। यदि हमने टॉर्च को स्थिर रखा और इरेजर को हिलाया तो क्या हमें वही परिणाम प्राप्त होंगे? चलिए कोशिश करके देखते हैं। जब हम इरेजर को डिब्बे के पास लेकर जाते हैं तब छाया का आकार अपने मूल आकार जितना हो जाता है और जब हम इरेजर को टॉर्च के पास लेकर जाते हैं तब छाया बड़ी हो जाती है, लेकिन वो थोड़ी धुंधली सी हो जाती है। क्या आप सोच सकते हैं कि जब इरेजर डिब्बे के पास होता है तब छाया अधिक स्पष्ट क्यों होती है और जब टॉर्च के पास होता है तब छाया धुंधली सी क्यों दिखाई देती है? अपने दोस्तों के साथ चर्चा करके इस प्रश्न का उत्तर खोजने का प्रयास करें। इरेजर के स्थान पर अब हम कांच की एक समतल शीट लेंगे। क्या हमें डिब्बे पर इसकी छाया प्राप्त हो सकती है? अपनी खासियत के कारण शीशा प्रकाश को नहीं रोकता। वह अपारदर्शी नहीं अपितु पारदर्शी होता है और पारदर्शी वस्तुएँ छाया निर्माण नहीं कर सकती हैं। जब भी किसी प्रकाश के कारण छाया का निर्माण होता है तब वह छाया प्रकाश द्वारा उस वस्तु से टकराने के साक्षात परिणाम के रूप में प्राप्त होती है। जब प्रकाश की एक किरण किसी घन से टकराएगी तब वह एक आयताकार छाया बनाएगी और जब प्रकाश की किरण किसी गेंद सदृश गोलाकार वस्तु से टकराएगी तब वह दीर्घवृत्त या अंडाकृति ही बनाएगी।
प्रकाश स्रोत की तीव्रता पर छाया की प्रकृति निर्भर होती है, अर्थात छाया किस प्रकार की होगी इसे प्रकाश स्रोत की तीव्रता तय करता है। सशक्त प्रकाश सुस्पष्ट छाया का निर्माण करता है, ऐसी छाया जिनके किनारे स्पष्ट हों। यदि प्रकाश कमजोर है या मृदु है तो इससे निर्माण होने वाली छाया धुंधली होगी, उसकी किनार अस्पष्ट होगी। किस कारण बादलों भरे दिन में हमें छाया ठीक से दिखाई नहीं देती है? जब वस्तु के पीछे की सतह समतल होती है तब किस प्रकार की छाया बनती है, यह हमने देखा। यदि वस्तु के पीछे की सतह समतल ना हो तो क्या छाया उसी आकृति और आकार की बनेगी? वस्तु प्रकाश के स्रोत से जितनी नजदीक होती है, छाया उतनी ही बड़ी होती है, और वस्तु स्क्रीन या पटल के जितना पास होती है, छाया उतनी ही स्पष्ट होती है। छाया का आकार वस्तु के आकार के समान यह जरूरी नहीं है। छाया का आकार उस पर प्रकाश किस दिशा से आ रहा है, इस बात पर निर्भर करता है। अब हम एक प्लास्टिक की गेंद लेंगे। हम इसे प्लास्टिक के पेपर में रखेंगे। अब हम इसे प्रकाश के स्रोत के पास रख पाएंगे या पटल के पास रख पाएंगे और टॉर्च के पास रखेंगे। हम गेंद की छाया प्राप्त करने के लिए इस मोटे कागज के पटल का उपयोग करेंगे। हम कागज के पटल को हिला सकेंगे। जब हम टॉर्च जलाते हैं तब हम गेंद की छाया देख सकते हैं। वह एक गहरे गोल के रूप में पटल पर दिखेगी। टॉर्च का प्रकाश नुकीला प्रकाश स्रोत है। वह बहुत कम जगह से आ रहा है। सोचिए, यदि हम टॉर्च के स्थान पर ट्यूब लाइट का इस्तेमाल करें तब क्या होगा? क्या हमें उसी आकार की छाया प्राप्त होगी? जब हम प्रकाश के स्रोत के रूप में ट्यूब लाइट का इस्तेमाल करते हैं तब गेंद को विविध दिशाओं से प्रकाश प्राप्त होता है। वहीं जब हम टॉर्च का इस्तेमाल कर रहे थे तब गेंद को मात्र एक ही दिशा से प्रकाश प्राप्त हो रहा था। इसी कारणवश छवि की प्रकृति में बदलाव आ जाता है। यहाँ पर एक स्थान क्षेत्र है जहां पर यह छाया काफी गहरी नजर आती है। इसे प्रच्छाया कहा जाता है और जो भाग हल्का दिखाई दे रहा है उसे उपछाया कहा जाता है। क्या आप प्रच्छाया क्षेत्र से प्रकाश को देख सकते हैं? हम इस कागज के पटल पर एक छेद बनाते हैं। यदि हम इस छेद से देखें तो हमें क्या नजर आता है? हमें ट्यूबलाइट नहीं दिखाई दे रही है। गेंद प्रकाश के स्रोत को पूरी तरह से अवरुद्ध कर रही है। सारांश, हमने छाया के प्रकारों के बारे में और वे किस प्रकार से तैयार होती हैं इसके बारे में आज चर्चा की। यह ज्ञान प्रकृति में घटने वाली एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक घटना को समझने के लिए अत्यावश्यक है और वह घटना है ग्रहण। ग्रहण के बारे में हम अगले भाग में जानकारी लेंगे। चुनौती स्वीकार करें। हम हमेशा काली छाया ही देखते हैं।
क्या हमें रंगीन छाया प्राप्त हो सकती है? क्या आपने कभी बादलों की छाया देखी है? क्या उनकी छाया की आकृति और उनका आकार बादलों जैसा ही होता है? छाया की आकृति होती है, उसका आकार होता है, वे वस्तुओं के साथ चलती भी हैं। क्या छाया का वज़न भी होता है? अपने दोस्तों के साथ चर्चा करें और मालूम करें। क्या मोमबत्ती की लौ भी छाया होती है?